असलाम अलेकुम जय हिंद डेल लर्नर्स आज हम सल्प करने जहा रहे हैं क्लास 8 मेंट्स एक्सरसाइज 6.3 तो यह जो एक्सरसाइज है यह हिस्टोग्राम से रिलेटर है हिस्टोग्राम किया है तूड़ी देर में आपको पता चल जाएगा अलड़ी हमने बार ग्राफ इसको बार डाइग्राम भी कहते हैं देख लिया इस पर बहुत सारा प्रबलेंस भी सल्प कर लिया मतलब एक्सरसाइज 6.1 और 6.2 हमने सल्प कर लिया तो आप लोगों मैंसे ज प्लेइलिस्ट में जा सकते हैं और इन वीडियोस देख सकते हैं आप तक करीबान 45% एक्सरसाइजिस्ट के प्रब्लेम्स इस में अप्लोड हो चुका सब वीडियोस आपको प्लेइलिस्ट में बिल जाएगा तो देखिये यह जो हिस्टोग्राम है यह कुछ नहीं यह होती ही इजी है तो फास्ट केस्ट केस्ट में एक फ्रेक्वेंसी टेबिल्स चूजिंग एप्रूप्टेट क्लास इंटर्वेस एंड रोह हिस्टोग्राम्स फॉर्द फॉलेंग टेटा तो यहां नीचे डी हुई कुछ क्वेस्टेंस हैं 5 क्वेस्टेंस हैं इन टेबिल बना देंगे और इसके बाद इसकी जो कर्रेस्पंडिंग हिस्टोग्राम है इसको भी ट्रिप्र करेंगे ठीक है और यहां देखें क्वेस्ट नूबर वान गिविन विल्वार्टी मार्स अप्टेंड बाइ स्टूदेंस इन अ क्लास टेस्ट चूस टोस टेन टू ट्रिप्र स्ट्राइब यहां जो डाटा गया देखेंगे ट्रेल 12 12 15 20 वैसे करके लास्ट में देखेंगे 89 90 एन 44 वैसे करके लास्ट में दूख क्येस्टन देगाए हैं अंसर दी वलें ग्येस्टन स्क्षिन नूबर वन इस प्स्मार्क पर फोटी हाव मने स्टूदेंस द यह ट्रेविल मतलब यह प्रेक्विंसिटी विल है तो इसको तैयार करेंगे इसके बाद इस साइड में हम हिस्ट्रोग्राम प्रिप्यार करेंगे तो देखिए यहां एक चीज़ देगए है यहां जो डाटा देगए है सबसे चुटार है 12 और सबसे बड़ा जो है वह 90 है यहां और भी एक ख्लू दिए गये है यह जो क्लास इंटर्विल होगा हंदा टेंग टू टू टेंटी फाइब ऐसा ही होना चाहिए यहां नुटिवल की से होना चाहिए यह धी दे रखा टैंटू ट्रटिवल तो यहां देखिए गप में 15 है तो क्लास में हैं जितने शारह क्लास इंटरविल्स होंगे इनमें लोर लिमिट और आपार लिमिट की बीच में 15 डिफरेंस होना चाहिए 15 और यह कहा गया कि यह है सबसे पहले की जो क्लास इंटरविल है वह होना चाहिए इसका मतलब क्या है हम 10 से 25 इसे ही शुरू करेंगा ठीक है तो लास्ट कितने तक जना है अप टू 90 90 तक कवर करना होगा तो यह आपको एक चीज़ पता है कि क्लास इंटरविल दू तरह क्यों होते हैं एक होते हैं और अबर लेकिंग मतलब क्या है यहां देखिए 10 से 25 तो यह नेक्स्ट क्लास आएगा ना तो नेक्स्ट क्लास की यह जो फास्ट नमबर है मतलब लौड लेट यह फिर से 25 से शुरू होगा और यहां फिटिवाइब से 15 लेने के लिए कौन से नमबर नेक्स्ट मेंना चाहिए 40 तो देखिए 25 25-40 इसके बीट में भी 15 है मतलब इन दुन्यों के difference 15 है तो देखिए यहां यह जो क्लास है इसकी अपर लिमिट और इसकी नेक्स्ट जो क्लास है इसकी लौड लिमिट से इन है तो इसको कहते है और ना अबर लिमिट मतलब क्या है मान दीजिए यहां 25 है तो अगर यहां 26 से शुरू होता 41 तो इसको कहते है नोन अबर लिमिट मतलब पहली क्लास जो है इसकी अपर लिमिट नेक्स्ट क्लास की लौड लिमिट से एक कम तो यहां 10-25 हम आओ अबर लिमिट क्लास इंटरविल लेंगे तो आग इन केस्टन के सुल करतें तो फास्ट क्ला इसके फिफ्टी नेक्ट कर लिए तो 55 हो जाएगा इसके बाद देखे 55 तो 70 होगा इसके बाद देखे 70 टू 85 इसके बाद देखे 85 तो 100 तो यह दो प्लास इंटरविल आप यहाँ ठेली मार्क है यह आपको पता है हमने इस पर होच सारे क्यूशन सल किया ठेली मार्क और फ् पता है रेकरी मार्क इसके लिए पर यहाँ पूर्टी चाहिए कोण सी क्लास में हम या फिर इस विए कि यह 25 इसमें भी है इसमें भी है तो यहां रूल यह है भाई next class जो होगा ना इस पर शिमार करना पड़ेगा किसी नमबर किसी डाटा की किसी भी item किसी भी object मतलब नमबर अगर लिमीट में किसी एक लिमीट में आ जाए तो वो दू लिमीट में आएगा कहली class के आपार लिमी है तो इसकी आपड़ लिमीट में है तो इस class में नहीं होगा इसकी लिमीट में है तो इस class में होगा तो आप देखे 10 to 25 तो हमारे यहां चो नमबर आएंगे ना तो 10 तो आएंगे यह तो लौर में है 10 से शुरू होगा यहां तो 10 भी नहीं है 12 से शुरू आ रही है तो कोई ठीशे 12 और एक मर्क दीजे इसके बाद दिए 15 ये भी 24 के अंदर है तो और एक मर्क इसके बाद दिए 20 तो तो और एक मर्क तो 20 भी 24 के अंदर है आप दिए 35 तरफ़े नहीं आएगा तो फोर्ट होगा अभी यहां फाइनील मत लिखना अब ने ऐस दीए 25-20 45 to 45 to 40 है लेकिन 40 अगर किसी नूमरPad 40 तो किस क्लास में अएक इसको नहीं तो नहीं कि यहां बेखे शिक्स हैं स तो ऑना चाहिए तो तो चरिके फॉर्टि फिटीफ्टी 54 54 अवर 54 के पीछ में requirements लागा दिया है आपय जिएने 25 विए ka ब्रट मार्ants सब्सक्राइब works इसंडीनक खोगा क्या तो 767 देकि इसके बीच्च अंदर है उसके पाद धेके 69 भी आये गा system this 누ुए यहां पाक Mark तो फिर से फिर से फिटी सिक्स आ रहे हैं और एक फिर से फिटी से बनारी हैं और प्षिकेश और फिटी से बनारी और एक मार्क यहां दीके 5000 ही आ रहे तो मतलब 70 टू-84 तो हम लेंगे, टिके तो 70 आएगा, तो यह एक मार्क लगा ना, इसके बाद देखिए, एक-टी-फोर तो यहाँ देखिए 89 नहीं आएगा, 78 तो आएगा, और एक मार्क देना, अच्छा, आप यहाँ देखिए 79, 79 तो हम ले सकते हैं न, तो और एक-मार्क ह तो और एक मार्क है इसके बाद देखिए और नहीं आएगा नेक्स देखिए 85-100 85-100 नहीं 99 तो यहां तो 99 तक तो नहीं आएगा 90 तक ही आएगा तो देखिए यहां कितने हैं मतलब क्या है यहां जितने सब्सक्राइब करें तो बागी जो रहे गया यहां इस अजाएगा तो यहां देखिए 89-80 नाइंटी और तीन है तो एक चार होए तो आप पास होए और एकचे है तब यहां टुटल कर लाते हैं देखिए पास कितने हैं यह दू तो है तो क्या लिखेंगे हैं तो यहां आप हम क्या लिखेंगे हिस्टोग्राम करेंगे तो यह किसके हिस्टोर्म में है, इसके रीलेटेट रीलेटेटेट है, तो मार्स उप्टेन भाइ स्टुडेंस, इसके एक नाम भी होना चाहिए, तो नाम तदे दिया भाइ, आप दिक़्ें, यहाँ यह एक line होते हैं इसको ग्यां लेंगते है vertical line और यहां भी एक line होगा इसको वहने और horizontal line यहां बन कर दो यहां भी बन कर दो तो यह है y axis और यह है x axis ठीक है और यहाँ 0 होगा ठीक है? अगर क्वांटिर के को जो नाम होते बशनी så होते ऑए क्वांटिर के जो मेशर है मतलब नंबर यहां बसका है तो इसको यहां कत्ते हैं है 10 सक्राइमस सल्कित시죠 तो देखिए, वान, टू, ट्री, पॉर, फाइब, सिक्स, सेबन, एट, नाइन, टें, तो यहां एक चीज देखिए, यहां एक चीज ध्यान से दखना, यहां हम 10 से यह जो हिस्टोग्राम है ना, 10 से शुरू कर रहे है, 10 से स्टार्ट कर रहे है, तो अगर 0 से स्टार्ट करता, तो यहां से शुरू होता है, यह 0 है, 0, 1, 2, 3, से हैं ना, मैंने कहा था ना, फास्ट कि यह इसको 0 भी बन सकते हैं, तो 0, 1, 2, 3, से होते हैं, तो यहां तो हम 0 से नहीं शुरू कर रहे हैं, 10 से शुरू कर रहे हैं, तो यहां एक ब्रोकेन लाइ इतने तक तो अप्टो 10 है लेकिन हम जिरो से नहीं शुरू कर रहे है इसलिए यहां यह ब्रोकन लिखा है ब्रोकन साइन दिया है तो आप देखिए 4 है 10 25 है तो यहां 4 कहां पर है यहां पर तो इसकी जो सिदा सिदी ऐसा ही दे दना तेखिए यहां तो यहां 25 लिखे है इसके बाद यह 25 तो फोरी गया थे त्री यहां है तो इसके रुबर 3 है तो यहां लिखना 14 नेक्स देकिए फिटी फाट टू ना सरी फोर्टिट विट्ट फिटीवट फिर से त्री है तो 40 to 55, फिर से 3 है, तो 40 to 55, इसके बाद देखिए, 55 to 70, 10 है, तो 55 to 70, 10 है, 10, 10 तो यहां है न, तो इसकी सीधा आना चाहिए, तो ऐसा ही हो रहा है बिलकुल, ठीक है, अच्छा, तो 55 to 70 है, इसके बाद देखिए, 70 to 85, 4 है, तो फिर से 4 तो काना, तो यह तो 4 है न, तो 72, 70 to 85, अच्छा, लास्ट देखिए, 85 to 100, 6 है, तो 6 तब यहां देखिए, 75 to 100, ठीक है न, तो देखिए, हिस्टोग्राम प्रिपेर हो गया, तो यहां देखिए, बारग्राफ में हम ऐसे ही करते हैं न, ऐसे ही, ऐसे ही अलग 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 कर देखिए, यहां दिख्टोग्राम आलग अलग नहीं, एक दिसरे के साथ यसा ही जुड़ा लगना चाहिए अब दीखिए, यहां यहां क्या है, यहां Mark कोございます, मतलब ने स्ने ह्कित की है दूआ लेक्त अब फσι्टेशि दौटब सकते हैं आप यसे में बना सकते हैं आज आब नेक्स देखिए दूए क्वैस्ट्टोने का अट है तो कितने students है जिन्होंने इस lesson को समझा नहीं तो lesson ना समझने की मतलब क्या है इन्होंने पास नहीं किया और पास नहीं किया मतलब क्या है इन्होंने 40 से कॉम marks हसिल किया थे मतलब 40 तो हम नहीं लिया तो 49 है तो 40 आप तो 39 यहां तक लिया ना तो देखिए यहां 4 आवर 3 7 है तो टुटेल क्वेशन नमबर वान के अंसर क्या है 7 students यहां पूरा आंसर भी लिख सकते है कि 7 students did not understand the lesson और next question क्या कहा इफ student gets a price on obtaining 85% or more marks how many students qualify for the price तो यहां देखिए 85% से ज्यादा marks मिलना तो मतलब क्या है 85% अब इससे ज्यादा तो देखिए आप टू यहां क्या है 85 लिखा लास्ट अपार लिए 85 तो हम तो 70 से 80 84 तो किया लियाते न तो 85 से यहां है तो किहां कितने 85 से 106 students है तो टू नमबर आंसर होगा 6 students अगर आप चाहें तो पूरा आंसर लिख सकते है कि 6 only 6 students क्वालिफाई पूर दी प्राइस चाहें यहसे भी आनसर लिख सकते है तो बाई वान नमबर क्वेश्चन कम्रेट होगा आप क्वेश्चन नमबर टू दीखिए गिवन बिले इस परसंटेज अब कस्टमार्स बाईंगे पर्ट्ट्पूला निस्पेपर इन 15 डिखरेंट कोलोनीज चोज 48 एज वान अफ दी क्लास इंटर्वेल्स 2410535987 12151619 and 22 तो इसके बात दू प्रेस्टन्स दे गाए है इनको भी इनके भी अंसर निकलना ठीके 25 दीन के ये सर्वेए इस सर्वे में एक पटिकौलर निस्पेपरा कूंसी दीन में कितने लोग खरिद किया है तो यहाँ दिन के सब्सक्राव नाम तो नहीं दी गेगए वही। तो तुटल एक 15 दीन जिन परफ़ ये सुकूलाई गया तो एक दिन में 2 2 निसपरीबाई एक एक दिन चार, एक दिन एक, एक दिन एक भी नहीं, सुन्यों मतलब एक भी नहीं, एक दिन पाँच, तीन, पाँच, नो, ऐसा ही थेस, लास्ट मैं, तो इस 15 दिनों की जो सावे हैं, इसमें, देखिए, यहां, फास्टक फ्रेक्वेंसी टेविल करना, टेविल नमबर टू दि पर टू एक तो हुरियर के 20 के होना चाहिए, 48 मतलब लॉड लिमित के गेप में, मतलब डिफर्णस पोर होना चाहिए, फोर डिफर्णस होना चाहिए, यहां देखिए, यह जो 48 क्लास इंटरवल कहां, यह कहां कि, one of, yes, one of the class intervals, yes, one of the class intervals, question number one में कहा था कि, जो दिया गाया था न, 10 to 25, question number one के case में, इसको कहा, yes, the first class interval, और यहां कहां कि, yes, one of the class intervals, जो इसका मतलब four से नहीं शुरू होगा, यहां हम data analysis के देखेंगे कि कहां से class interval शुरू करना है, यहां one of the, कहां, इसका मतलब क्या है, यहां just four to eight लिखके, यही बाताना चाहते है कि, यहां जो gap है न, यह four होना चाहिए, बस यह है, तो देखिए, इसके lot limit देखिए, एकदम चूटा number जो है, यह फूर है, और सबसे बड़ा number यहां क्या है, 23 है, तो इस four, इसके बात four to eight, इसके बात eight to twelve, इसके बात twelve to sixteen, sixteen to twenty, और twenty to twenty-four, हम last class twenty to twenty-four लेते है, क्योंकि last यहां number जो है यह 23 है, तो अगर 24 तो ख्लिया जाहे न, last class, तो यह 23 last है न, सबसे बड़ा number जो है, data जो है, वो इस class में शिमार हो जाएगा, अब देखिए, यहां ठाली मार्क लगाते है, गिन-गिन कर, जिरो, जिरो से फोर तो, मतलब four तो नहीं रहेंगे, क्योंकि next class में भी four लवार लिमित है, तो zero से three तक आना चाहिए, तो देखिए, one two आएगा, one आएगा, four तो नहीं आएगा, फिर जिरो आएगा, इसके बात three है, वो भी आएगा, और नहीं है पिसे देखिए four से eight, मतलब यहाँ four से seven तक हम ले सकते हैं, तो four first आएगा, five भी आएगा, four to seven है, फिर जिरो फाइगा, इसके बात seven तक ले सकते हैं, seven आ रही है, तो आएगा, इसके बात eight to twelve, मतलब eight to eleven तक हम लेंगे, तो eight to eleven, तो nine और eight यह दूनों आएगा, ठीके इसके इसके बात 11, तो twelve हम नहीं ले सकते हैं, इसके बात 12 to sixteen, मतलब 12 to fifteen, फिटीन हम लेंगे, 12 to fifteen, तो next class में आजाएगा, तो twelve आएगा, एक है, इसके बात 15 हम ले सकते हैं, तो और एक, और तो नहीं है, इसके बात 16 to twenty, तो मतलब 16 to nineteen होगा, तो देखिए 16 हैं और 19, दू है, तो यह वान, एक बार है, आप टूटल कहां करके देखते हैं, यहाँ टूटल हम गा, अप टूटल यहां लिखना, तो यह four है, four है, two है, two है, two है, one, four plus four, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen, fifteen, तो यहाँ 15, यहाँ 15 observations है, तो fifteen होगा है, तो फिटीन होगा है, तो तो देखिए, यह तह है भ़ए, यह एक सेक्सीस, वाई है, एक सेक्स है, आप एक चीज देखिया, यहाँ हम जिरो सा स्टार्ट कर रहे हैं, तो इसलिए यह बोके नहीं है, इसको इसा ही रखने देखिया, यहाँ देखिये, मैक्सिमाल क्या है, फोर है, तो फोर, यहाँ ही फोर काट मर्क लगाना, वाँ, टू, ट्री, छोर, वाँ, टू, ट्री, फोर, नमबरिंग भी कर दिया, आचा, तो आप OX में क्या लेखना, यहाँ देखिया, यहाँ देखिया, फिफ्टीन कोलोनीज है, यह सब कलोनीज है, और यह क्लोनीज में कितने बार सिर करके, निस पेपर खरीद क्या, तो यहाँ होगा, क्लोनीज, और यहाँ क्या है, परसेंटीज अब निस पेपर बायर्स, तो यहाँ लेगा, परसेंटीज अब निस पेपर बायर्स, आप देखिया, जिरो टू फोर, फोर है, तो फोर यहाँ है, तो देखिया, यहाँ जिरो से स्टार्ट हो रहे है, तो यह जो OY है ना, इसस इसके बाद देखिए 12 to 16 भी 2 है तो और भी 2 है इसके बाद देखिए 16 to 20 12 है 2 है फिसे 2 है आच्छा नेक्स देखिए 20 to 24 1 है तो 1 तो यहां है ना तो इसके सिद्धा ऐसा ही होगा आच्छा आप यहां देखिए 0 to 4 0 to 4 आच्छा 4 to 8 1 to 12 12 to 16 16 to 20 22 24 शेट कर देना तब इसको शेट कर दिया आप नेक्स देखिए दू क्शेशन बागी है क्वेशन नमर वान इन हाव मेनी कोलोनीज नौबड़ी लाइक्स टू रीड़ दी निस्पेपार तो कितने कोलोनीज है ऐसा कितने कोलोनीज है जहां एक भी लूग निस्प की परसंटी जो है यह जिरो होगा तो यहां देखिए जीरो है एक ही तो शिरिफ एक कोलोनी तो वान नूमर के आंसर होगा वान को दूनी आप टूबड़ क्वेशन देखिए के निउस पर पर इस बेरी पोपुलर तो इस डटा से हम इंटर्पिट करना चाहते है कि क्या यह यह जो निस पर नह场 सबक्राइब उसकंप र्राइड और टिंफरिफ्टीन के आदर कि लिए इस अपैसे 5.5 विफटीन zaman निइस से प Łर्दफेश आप देखिए यह मृत्ति मिदिन फीफ्टीन है यह ना 17 अच्छा आप देखिए यहा यह टो निपर लना km 7.5 आच्छा तो आगर 7.5 से ज्यादा है यह 7.5 है परसेंटेज तो समझा जाएगा कि यह क्या है निश्पेपर पोपुलर है वरना पोपुलर नहीं है तो हम भाता लगाते हैं देखिए तो 7.5 तो देखिए कि यह कितने दिन है जहां 7.अच्छा इसे कितने दिन है परसेंटेज के दो तेन चार पाच साथ तो इनमें से आठ दीन एक दो तेन चार पाच साथ यह सही आठ दीन है एट डेज है है जिसमें विले अवरेज परसेंटेज है विले अवरेज तो हम कह सकते कि इसके अंसर में कि यह popular यह नहीं है नौ कि दस्ट नौ कहने से हो जाएगा बस कि आपके शंद मत्री देखिए गिवेन विलो आर दी वेट्स ऑफ 25 चिल्ड्रेन इन फुटेल इन फुटेल तो यहां भी देखिए क्लास इंटर्वल दे रखा 25-28 मतलब बीच में डिफरेंस क्या है मतलब इंदों के बीच में क्या है इसका मतलब क्या है यह पहली से मतलब फास्ट जो प्लास होगा इसा नहीं कहा तो यहां जो डेटा गया है इसमें सबसे चुटा जो नंबर है 22 है और सबसे बड़ा जो नंबर है यह है 45 तो 22 और 45 भी आना चाहिए वे से यह क्लास शुरू करना और लास्ट क्लास भी एंड करना तो यहां देखिए 25 तो 28 है तो इसके जो प्लास होगा यह क्या होगा यहां लास्ट नंबर 20 नहीं है 22 नहीं 20 है 20 है यहां 22 नहीं यह 20 है तो देखिए यहां 22 से आगर शुरू करें तो 20 नहीं आएगा तो हमें क्या करना पाएगा और एक क्लास इसके पहले लेखना पड़ेगा तो 22 यहां आएगा अब तीन गेप तो 22 मारे 19 होगा तो हमारे जो क्लास इंटर्वेल है यह 19 से शुरू होगा तो 19 टू 22 टू 22 टू 25 टू 25 टू 25 टू 25 टू 28 यह क्लास इंटर्वेल तो आ रहे हैं ला इसके बाद दिखिए टू 28 टू 31 होगा इसके बाद दिखिए 31 टू 34 34 टू 37 टू 40 टू 42 टू 43 लास्ट में लेखिए क्या है 45 45 भी आना चाहिए तो इसका मतलब और एक क्लास बढ़ाना चाहिए तो 43 टू 47 टू होगा आचाहिए आप टेली मार्क लगाते है तो 19 टू 22 यहां भी 22 है मतलब यह अबार लबिंग है तो 22 नहीं है जा 19 टू 19 टू 21 आएगा 21 तो किया 19 20 और 21 यह तीन नमबर अगर मिले तीन नमबर के डठा अगर मिले तो इस क्लास में आ जाएगा तो 19 20 और 21 तो देखिए चिर्फ एक 20 मिल लेगे और 21 तो यहां यहां जाएगा 22 आ जाएगा तो 25 तो हम नहीं ले सकते 24 तो लेंगे 23 भी आ जाएगा त्रू आप देखिए यह तीन हमर पाएगा तो इस आजाएगा तो इस क्लास में आ इसके बाद देखिए और नहीं आएगा तो ऐसे ही सब को फाट काट करके यहां पूर कर सकते हैं तो बाई ऐसा ही यह जो टेबिल है तैयार कर लाना अब हिस्ट्रोग्राम तो यहां नाम भी लिके रहा है तो यह जो है यह क्या होते हैं कि यह आँ होते है और यह होते है कि आतां मैक्सिमाम हाट का या थाइब है तो फाइब ले लिए अगर सेंटीमेटर के बदल आप इस लिए तो भी होगा तो जिरो टू 5 मार्क लगा जाए हैं अब देखिए यहां 19 से शुरू हो रही हैं तो यहां ब्रोकन मार्क लगाना होगा भई कि कि यहां तो हम जिरो से शुरू करते तो यहां से यह जो ओवाई है ना ओवाई एकसी से ही बार बनते जाती है कि यहां है तो यहां गाना है जरूरी है आओ नाइटीन टू regularly क्या है वान तो यह है वान इसके बार फिक्या है 22-25 32-3 है आच आच्छा इसके बाद देखिए 25 तो 28 फिर भी 30 है लोगा ओ इसके बाद प्र्वी दखे 66 आए रही ऐल तो यहां तो यहां तियुआ इसके बाद ौन है अ को की है एक उबल से था रहे theo थे यहां 3 होगा ना इसके बार देखिए फाइभ है वाइब है याहां से होगा अच्छा अच्छा पार से बार कि फिर से थे दू बार है दोबला है अआएगा फिट से और है त्री है अब यहां 1922 1922 इसके बाद 25 25 इसके बाद 28 इसके बाद फोर्टी ट्री और 46 अचा यहां कि कि फॉर्टी ट्री ट्रोग सबस्क्राइब अब इस सैड में क्या देखते हैं आयो यह तो वेट है ना और इस साड़ में नंबर अप स्टुटेंस दिख दिख दिया आप इनको डर्कन कर सकते हैं डर्कन कर लिजिए तो भाई डर्कन कर लिया आप यहां देखें दूब क्वेस्टन्स दे गए हैं इंको भी सल्पना क्वेस्ट नमर वान देखें इफ चिल्ड्रेन और अब इस ग्रूप आर अंडर वेट इस बिलो 31 किलोग्राम हमें इस चिल्डेन इंडी होस्टेल अंडर वेट अच्छा यहा कितने स्टूूबेंत्स होनगे तो मतलब यहां है कितने स्टूूबेंस अडर वुट होँगे ठीके ठीके depressed 31 अफ तो यह हैं कितने हैindica 2001 यह बना जाएगा आगर स्टेंडर्डट वेट 31 किलोग्राम मना जाए तो इसके कंड़ इतने साथ स्टुरेंस है इसके कंड़ वॉजन वाल है इनको अंडर वैट बना जाएगा तो यशा है कितने हैं थें स्टुरेंस आप तो नम्हें प्रक्षिण देखे इफ चिल्डर्न हुँ वे 40 किलोग्राम एंड़ा बाबार कंसिड़र अबर्वेट तो अगर 40 किलोग्राम अगर 40 किलोग्राम या फिर इस से जादा 40 किलो या फिर 40 किलो प्लास मतलब 40 किलोग्र kellन्हार इसके उपर किसी स्ट्ट्ुद्रेका कुअम पर्वेट जाये और इंका वेट करना कमाना पड़ेगा तो ऐसा कितने स्ट्रूड्रेंश में जिनकी में वेट कमाना पड़ेगा लोग्र सकन चाहिए न तो आयसा कितनेस यहां से स्ञार्श से बятель तो यह answer में आप shortcut लिखे या फिर तोड़ा सा board लिखे कोई फरक नहीं मैंने shortcut लिखता हूँ six students यह जो answer है ना इसको तोड़ा सा लंपरा के भी लिख सेखते है कि six students need to lose their wets अब question no.4 देखिए given below are the heights of 20 saplings in a nursery छोज 100 to 10 cm as one of the class intervals तो इस question में दिखिए 20 पुदे की जो height है ना यह दिया गया है यह table मैंने completely प्रिप्यर कर दिया क्योंकि यह वीडियो बहुत लंबा हो रही है इसलिए तोड़ा सा shortcut करने के लिए इसको पहले इसे प्रिप्यर कर दिया मैं समझा दूंगा इसको टेबल को तो यहां दिखे टेबल नंबर फोर है तो 20 पूदे जो है ना दरख की पूदे है इनकी हाई किसी एक नरसारे में 20 पूदे है दरख की पूदे तो इनका height देए गया है इसके बाद दूंग इनको इनका answer निकलना अचा आप देखिए यहां जो ग्लास इंटरविल में यहां difference 10 होना चाहिए ठीक है आप 20 तर ना पास्ट क्लास देखिए 70 से 80 तक लिया पास्ट क्लास 72 80 क्योंकि यहां सबसे चुटा जो बेल्यू है 79 है 79 है सबसे बड़ा जो है ना वह देखिए 132 है 132 तो देखिए इस डठा में इन दूब वेल्यूस भी आना चाहिए ना क्लास इंटरवल में तो देखिए अगर 72 83 फस्ट इंटरवल ले लिया ना तो 79 इसके वीच आ जाएगा और लास्ट 132 140 ले लिया ना तो 132 इस क्लास में आ जाएगा 72 80 फ्रेक्वेंसी वान यहां पहले इसको यहां क्लास मार्स तो क्लास मार्स यह कुछ नहीं बहुत इसी सी चीज है और यह क्लास इंटर्मेल में जो लिवार लिमेट और अपर लिमेट होते हैं इन दोनों की एवरेज होते हैं इन दोनों की एवरेज तो 70 प्लास 80 डिवाइडर बाई 2 तो तो देखिए 70 प्लास 80 क्या है 150 डिवाइडर बाई 2 इस इकल टो 75 तो जो फास्ट क्लास जो है ना इ 85 यहां एक कलम आपकर बढ़ा दिया जाए ना class mark के लिए तो भी ठीक है यहां आप बढ़ा सकते है class mark के लिए लिए बढ़ा दिजे यह क्या होगा 75 हो जाएगा यह 85 होगा यह 95 पहले के साथ 10 करके निची आईए तो यहां तो लिखना होगा ना तो यहां लिखना है और यहां वह वाई में हम क्या मिज़र कर रहे है नंबर अपशाप्लिंग्स तो यहां लिख देना तो लिग दिया यह यह जो हिस्टोग्राम है इसके लिए अब देखिए हिस्टोग्राम पर यार करना है तो देखिए 72-80 किया है फास्ट क्लास में यहां देखिए यह ब्लोकन होगा क्योंकि यहां हम 70 से शुरू कर रहे है जीर से नहीं कि देखिए तो 72-81 है तो 1 यह है अच्छा नेक्स देखिए 80-96 है तो 6 यह है इसके बाद देखिए 90-105 है तो 5 यहां है इसके बाद देखिए 100-10 100-103 है तो तरीक हाँ पर यहाँ पर है इसके बाद देखिए 110-120 फिर से 1 है तो फिर से 1 होगा नेक्स देखिए 120-133 है तो 3 यहां तो इसके बराबर होगा नेक्स देखिए 130-141 है तो फिर से 1 अच्छा आप हाइट के जो रेंज है नहीं के रेंज देखिए 70 तो यह है 70 यह है 80 यह है 90 100 110 120 130 और 100 फोट यहां जागा नहीं है इसलिए तुड़ा थाड़ा करके लिखा तो आपके कोपी में राइटिंग कोपी में अविलीबल स्पेस होगा तो तुड़ा सा अच्छिगर के लिख देखिए अच्छा आप इसको शेट कर सकते हैं तो शेट भी कर दिया आप दीके यहां दू क्वेश्चिन से क्रोड़ें क्रोल किस्टाइट है यह है कि जिस सेटलिंग है मतलब जिस पुदे के हाइट 120 सेंटिमेटर या फिर प्लास होगा तो इसको वेरी वेल ग्रोन कहा जाएगा मतलब बहुत अच्छी से बाढ़ रहे हैं और जिसकी बिलो 90 मतलब 90 सेंटिमेटर माय नस है ठीकिए बिलोग 90 सेंटिमेटर या 90 से कम है 90 है कि नहीं हाँ 90 सेंटिमेटर या इससे कम को अगर वेरी बेटली मतलब बहुत दिमी दिमी बढ़े हैं ऐसा ही माना जाए तो कितने यहां तो यहां काउंट कर लेए तो देखिए 120 के यहपाब तो 120 यहां है ना तो 120 और इससे ज्यादा कि यहां है 3 प्लस 14 तो क्वेशन नमर 1 के अंसर 4 सेपलिंग्स और क्वेशन नमर 2 के अंसर देखिए 90 से कौम होना चाहिए तो 90 यहां है तो 90 से कौम यहां क्या है 1 प्लस 6 7 है तो 2 नमर अंसर हो जाएगा 7 सेपलिंग्स आप और क्वेशन नमर 5 देखिए गिबन विलो इसनी मानी इन रुपीज सेवड बाइ 20 स्टूडेंट्स इन मान्त फ्रम द्यार पकट मानी चोज 20 टू 29 एज वन अफ दी क्लास इंटर्वेट्स तो यहां 20 स्टूडेंट्स की जो पकट मानी है किसी एक महीनी के पकट मानी से इन्हों ने इतने इतनी रुकुम के पैसे सेवड किया अपने पकट मानी से तो किसी स्टूडेंट्स ने बारा रुपिया स्टूडेंट्स सेवड किसी स्टूडेंट्स ने बाराई रुपिया सेवड किया तो देखिए इसकी अंसर कंप्लिटल मैंने लिख राखा वुडना वीडियो बहुत लंबा हो जा रही है ठीक है तो मानी इन रूपिस टेली मार्क तो टैन टू नेंटिन यहां देखिए 2229 2229 यहां जो class intervals होंगे ना इनमें से एक class interval 2229 होना चाहिए तो अगर ऐसा है तो यहां 10 से शुरू करना होगा क्योंकि सब से चुटा जो number 10 है और last में 89 तर जना होगा क्योंकि last के जो number 89 है तो यहां last के number 89 हम इस interval में क्या शिमार कर सकते हैं कर सकते कि यहां देखिए यह non overlapping class interval है 10 to 19 और 19 के बाद 20 और 20 next class interval से शुरू हो रही है तो यह overlapping नहीं है ठीके तो इसके corresponding जो बाट डाइग्राम है हिस्टोग्राम है इसको यहां ड्रो किया तो यहां देखिए मैंने class mark भी लिखके राखगा तो class mark क्या है देखिए इन दुनों के एड के जिए 10 और 29 आएगा और 2 से डिवाइड देने से 14.5 आज जाएगा तो वह से ही देखिए और यह class में है डिफरेंस तो सेम होगा class interval 10 ही होगा ना तो यह class में देखिए यहां से आगर नीचे आए ना तो 10 होगा 40.5 प्लास 10 24.5 इसके बाद 34.5 एसा ही लास्ट क्लास में 84.5 होगा class marks अच्छा आप यहां जो histogram यह भी प्रिप्याड हो गया यहां number of students और यहां लिखना प्रकट मानी सेट तो इन स्टूडेंस ने यहां इसी प्रकट मानी सेट किया तो यहां class interval में दिया गया यहां दिखिए यह class यह जो histogram है यहां broken राखना broken mark राखना क्योंकि यहां 10 से शुरू हो रहे है जिरो से नहीं आप दिखिए अब यहां 10 लिगए यहां 20 टाकी ऐसा नहीं लिख सकते क्योंकि यह non overlapping class interval है अब फिर्तरं से इनके answer दिकलना portion number one देखिये how much money do most students save तो ज्यदा से ज्यादा ज्यादा students ज्यादा students ने कितने रुपिए मतलब कौन सी रेंज में कौन सी रेंज की जो एमांट है पैसे की वह ज्यादा स्टूरेंट ने सेव क्या तो क्या सेंट किया पार्मFinally साथ शेुरेंट कि devient धिल्टने पैसे सेव क्या तो इसकी आंसर में रूपीस 32 32 39 छो जाए दो आप आप नेक्स्ट केशियन देखिया हाव मीनने स्टुनेस से मोड दन 50 रूपीस्ट केशियन से ज्यादा किसे फिस्टूवेशन इस रूपीस्ट से ज्यादा किसे यह विद्वा रहे हैं कि वान टो टो टू पूट ट्री फूर तो यहां अंसर मिली लेग इसके आप देखिए, नेक्स्ट आप देखिये, क्वेस्टन नमर फॉर्ट, क्या यूज ओबरलेपिंग क्लास इंटर्वेल्स, टो क्या हम 22-30 जो है ओबरलेपिंग क्लास इंटर्वेल्स, हम यहां इस कर सकते हैं, तो 22-30 अगर है तो यहां 10-20, 22-30, 30-40, 40-40, 55-50, इस इसो ही मेरा चोज कर सकते हैं, तो यहां हम 12-50, ऐसे ही क्लास इंटर्वेल्स चोज कर सकते हैं, तो यहां हम इसके आप सकते हैं, इसके answer में हम कर सकते हैं मतलब है इसको overlapping class interval बना सकते हैं तो इसके साथ और एक question जूट दिया गया अचा if you did, would there be any change in the frequencies यहाँ जो frequency है क्या इस frequency में कोई तबदिल आएगा कोई change आएगा अगर overlapping class interval किया जाए तो यहाँ यक चीज आइडिया लगाना overlapping अगर क्या जाए 10 to 19 आप तो देखिए वही 19 तो कहाएगा ना देखिए यहाँ क्या हो रहे है 10 to 20 होगा अगर overlapping करे तो 10 to 20 होगा तो यहाँ numbers कौन से कौन से लेना होगा आप 10 to 19 तो क्लेना होगा क्योंकि 1st class के जो upper limit होते है इसमें अगर कोई bell आ जाए तो इसको हम नहीं ले change होगे ना अच्छा यहाँ चीज लिखना टूटल जो है ना यहाँ लिखना टूटल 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 क्या है पार नाइन फिफ्टीन ट्वेंटी आप कॉंप्लेट हो रहा है वाई तो आज की वीडियों है तो अगर वीडियों पसंद आए ना तो लाइक करना और आपके स कुंपियों है